हेलो जय श्री राम एवरीवन। दोस्तों दोस्तों आज एक ऐसी समस्या पर बात करूंगा जो हर किसान को अपने खेत पर देखने को मिलती है और ना ही किसान को पता है कि इस समस्या से किस तरीके से परमानेंट मतलब इसका इलाज हो सकता है। तो दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ गाजर घास की। दोस्तों ये एक ऐसा मतलब श्राप है ना आपके खेत के लिए, आपकी फसल के लिए, कि अगर ये आपके खेत में है तो ये लगभग आपकी जो फसल होती है उसमें कई गुना मतलब उसकी पैदावार को कम कर देता है। तो दोस्तों इन दिस वीडियो, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे जो गाजर घास होती है उसको किस तरीके से आप ऑर्गेनिक तरीके से और फिर केमिकल विधि से किस तरीके से परमानेंटली मतलब अपने खेतों से हटा सकते हैं। और दूसरी बात जो हम जानेंगे कि इसके क्या-क्या नुकसान है, क्योंकि बिना किसी नुकसान को जाने हम किसी चीज़ को करेंगे उसका पर्पस नहीं पता होगा तो ज़्यादा लंबे समय तक उस चीज़ को कर ही नहीं पाएंगे। और मैं गारंटी लेता हूँ ऐसे ऐसे नुकसान है ना इस गाजर घास के, अगर आप सुनोगे ना तो मतलब बिल्कुल बौखला जाओगे कि ये क्या है यार।
दोस्तों जो ये गाजर घास होती है ये खरपतवारों में से सबसे ज़्यादा विनाशकारी खरपतवार मानी जाती है दोस्तों। और दोस्तों ये जो फसलों की जो पैदावार होती है वो 30 से 40 परसेंट कम कर देती है दोस्तों ये गाजर घास दोस्तों। और ये गाजर घास ना सिर्फ जो आपकी फसल है उसको नुकसान पहुंचाती है, बल्कि ये जो गाजर गाजर घास होती है ये किसानों को और पशुओं को भी काफ़ी ज़्यादा नुकसान पहुंचाती है। कौन-कौन से है वो नुकसान, चलिए जानते हैं।
दोस्तों ये तो हो गई चलो जनरल बात, लेकिन आपको इंसानों को भी इससे कई सारी प्रॉब्लम होती है। जैसे कि दोस्तों अगर आप गाजर घास के संपर्क में आते हैं और अगर आपकी बॉडी थोड़ी मतलब इतना मजबूत इम्यून सिस्टम नहीं है आपका, तो दोस्तों आपको एलर्जी हो सकती है, दमा हो सकता है, फिर सांस लेने में दिक्कत हो सकती है। तो इन सभी मतलब इससे भी कई ज़्यादा बीमारी होती है, लेकिन मुख्य रूप से ये बीमारी अक्सर कई लोगों को हो जाती है इसके संपर्क में आने से। और वही बात करूँ अगर जानवर इस घास को खा ले, वैसे तो खाता नहीं है लेकिन खा ले, गाय भैंस खा ले, तो दोस्तों उनके तने सूजने लगते हैं और वो मर भी सकते हैं इससे। दोस्तों गाजर घास को अलग-अलग इलाके में अलग-अलग नाम से जानते हैं, जैसे कि इसको congress grass भी कहते हैं, राहुल गांधी वाली नहीं, congress grass कहते हैं, अदरवाइज मत लीजिएगा मेरी बात को। और दूसरी सफ़ेद टोपी कहते हैं, लाल टोपी नहीं कहते हैं अखिलेश सर जैसे। और दूसरी बात दोस्तों इसको अपन मतलब चंदक चांदनी भी नाम से भी जानते हैं इसको। और अभी मैं आपको बताता हूँ कैसा दिखता है जो ये गाजर घास। तो दोस्तों जो गाजर घास होता है ना, ये आप देखिए कुछ इस तरीके का होता है, इसमें कई सारे बीज आते हैं और मतलब जो इसकी स्मेल होती है यानी कि जो सुगंध होती है इस पौधे की वो भी मतलब काफ़ी बेकार होती है। और इसको मैं टच नहीं कर रहा हूँ वैसे अभी, लेकिन दोस्तों कई सारे अब मुझे जब से नुकसान पता चले ना, मैं हाथ धोऊंगा अभी अपने सबसे पहले, लेकिन जब से नुकसान पता चले इसके तब से थोड़ा दूरी बनाए रखें और इसका ट्राई करेंगे कि अपन खेतों से इसको नष्ट कर दें पूर्ण रूप से।
दोस्तों, अब हमने ये तो जान लिया कि ये गाजर घास होती है वो कितनी खतरनाक होती है किसानों के लिए, फसल के लिए और पशुओं के लिए भी कितनी खतरनाक होती है। अब हम इसके सॉल्यूशन के बारे में जानते हैं कि आप कैसे अपने खेत से ये गाजर घास को हमेशा हमेशा के लिए नष्ट कर सकते हैं। तो नंबर बाय नंबर वन इसकी प्रिवेंशन मेथड्स को हम जानेंगे। दोस्तों, सबसे पहली चीज़ जिसका आपको ध्यान रखना है कि ये जो गाजर घास होती है इसके फूल आने से पहले ही आपको इसे उखाड़ कर जला देना चाहिए या फिर कहीं दूर फेंक देना चाहिए दोस्तों। क्योंकि दोस्तों अगर आप इसे उखाड़ कर अपने खेत से फेंक देते हैं तो ना इसके जो वो बीज होते हैं वो ना ही जर्मिनेट हो पाते हैं और ना ही फैल पाते हैं। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है कि गाजर घास के फूल आने से पहले ही इसे आपको जला देना चाहिए ताकि ये ना उग सके और ना ही ये फैल पाए। और दोस्तों गाजर घास को उखाड़ते समय आपको एक बात का ध्यान रखना है कि जब भी आप इस गाजर घास को उखाड़े दोस्तों तो प्रोटेक्टिव ग्लव्स का इस्तेमाल ज़रूर करें दोस्तों। या फिर ये आपके आपके आसपास नहीं हो या फिर ग्लव्स नहीं है आपके पास तो किसी भी पन्नी का आप इस्तेमाल कर सकते हैं ताकि आपके हाथ में किसी प्रकार का इन्फेक्शन ना हो सके, किसी प्रकार की एलर्जी आपके हाथ में ना हो सके।
दोस्तों, अब एक और मस्त तरीका आपको बताने वाला हूँ जिससे आप गाजर घास को बिना छुए और बिना इस तरीके से भी नष्ट कर सकते हैं। वो है कि जहाँ पर अगर आपको लगता है कि आपके खेतों में काफ़ी ज़्यादा मात्रा में गाजर घास उग रही है तो वहाँ पर दोस्तों आपको मैक्सिकन बीटल, जो कि एक कीड़ा होता है, इंसेक्ट होता है, उसको उस खेत में उन गाजर घास पर छोड़ देना चाहिए, क्योंकि ये जो कीड़ा है इस गाजर घास को बड़े चाव से, बड़े स्वाद से खाता है। और एक और दूसरा जुगाड़ बताता हूँ, काफ़ी देसी जुगाड़ है क्योंकि अपन इंडियन है, अपन चलते हैं सस्ते और जुगाड़ी माल पर। तो दोस्तों पाँच रुपये दस रुपये में आप मतलब इस गाजर घास का निपटारा कर सकते हैं। अब कैसे करना है वो बताता हूँ। तो लीजिए नमक, और नमक को पानी में घोलकर उसका छिड़काव दो तीन बार कीजिए। दोस्तों चलिए अब बात करते हैं कि किस तरीके से आपको जो ये मात्रा लेनी है नमक और उसके पानी की। तो दोस्तों लगभग तीन लीटर पानी में एक थैली आपको नमक की लेनी है और उसको मिलाकर दो तीन घंटे छोड़ देना है। और दोस्तों जब भी आप छिड़काव करो तो स्प्रे से करना, जो अपना पंप आता है ना, स्प्रे करने वाला पंप, उससे करिएगा। और जो गाजर घास है उसको दोपहर की वक्त इस नमक वाले पानी का स्प्रे कीजिएगा, जिससे क्या होगा वो अपना असर जल्दी दिखा पाएगा और आप पाएंगे कि कुछ ही समय में, मतलब कुछ ही दिनों के अंदर आपकी जो गाजर घास है वो सूखने लगेगी। तो इन दो तीन बात का आप ध्यान रखिएगा अगर आप इस नमक वाली विधि को चुनते हैं तो।
दोस्तों स्प्रे के 10-15 मिनट बाद जो गाजर घास का पौधा है वो मुरझाने लग जाएगा और ये गाजर घास का पौधा है वो 2 से 3 दिन में पूर्ण रूप से नष्ट हो जाता है दोस्तों। क्योंकि दोस्तों नमक में सोडियम क्लोराइड होता है, NaCl होता है और इस सोडियम क्लोराइड की वजह से जो गाजर घास का पत्ता होता है वो खारा हो जाता है। खारा होने के बाद वो सिकुड़ जाता है, फिर सिकुड़ जाने के बाद वो पूरा पौधा नष्ट हो जाता है दोस्तों। और इसके पीछे का NaCl का कुछ ज़्यादा ही डीप में हम नहीं जाएंगे कि क्यों होता है, कैसे होता है, बस आप ऊपरी ऊपरी से बातें जान लो कि वो जो पत्ता होता है वो खारा हो जाता है, खारा होने के बाद वो सिकुड़ जाता है, सिकुड़ जाने के बाद वो पूरी तरह से नष्ट हो जाता है दोस्तों। तो इस तरह से आप ये जो प्रिवेंशन मेथड्स हमने बताई है, इन प्रिवेंशन मेथड्स का आप यूज़ करके आसानी से आपके जो खेत में जो गाजर घास लगी है उसे आसानी से नष्ट कर सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों मैं हूं अभिषेक सिंह दांगी।
और मैं हूं देव प्रताप सिंह दांगी। और दोस्तों इस वीडियो में हम आशा करते हैं जो आपको गाजर घास के ऊपर हमने जो जानकारी दी है वो आपको पसंद आई होगी। और मैं आशा करता हूं दोस्तों कि जो जानकारी दी है वो आपके मतलब काफ़ी, मुझे तो लगता है कि काफ़ी आसान है, सारी आसान विधि आप बड़े आराम से कर सकते हैं और घर पे ही सब सामान अवेलेबल होता है।
हम्म।
हमने कोई अभी केमिकल वाला बताया नहीं, हमारा मूड हो रहा था, जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि हम केमिकल जो दवाई ववाई जी आती है जो गाजर घास को मिटाने की, लेकिन फिर हम जैसे वीडियो में आगे बढ़ते चले मन में आया कि यार अब अपन ऑर्गेनिक farming की तरफ लोगों को प्रोत्साहित कर रहे हैं, जब ऑर्गेनिक विधि से इतनी आसानी से काम हो सकता है तो क्यों अपन केमिकल की तरफ बताएं, तो कोई मतलब नहीं था, इसलिए हमने फिर अब यही आपको बता दिया, सारी ऑर्गेनिक वे ही बताई है।
जी बिल्कुल सही।
तब तक के लिए मिलते हैं आपसे एक अगली वीडियो में। और प्लीज़ अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, पहली बार चैनल पे है, नए हैं, तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। ऐसी ही जोरदार वीडियोस हम आपके लिए लाते रहते हैं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।
वंदे मातरम।